नमस्कार आप देख रहें न्यूज नाइन भारत और मैं हूँ आपके साथ अशोग चम्हान देश और दुनिया की तमाँ ख़बरों पर आए डालते हैं एक नज़र आजमगर्द बिलरियागंस ठाना के अंतरगत व्यापार मंडल बैठक को शंबोधित करते वे सगड़ी नायाप तैसिलदार ठाना प्रवारी धर्मेंद सिंग वा अन्य लोग मौजूद रहें उलेखनी है कि बिलरियागंस के व्यापारी मंडल अमीत कुमार गुपता बिलरियागंस चेयर्मैन व्यापारी मंडल के सभी लोग उपस्थित रहें कोरोना महमारी को देखते वे मैंक मिस्र ने यह बताया कि दुकान खोलने का जो समय है उन्होंने कहा कि सुबस साथ बजे से 11 बजे तक फल सबजी किराने की दुकान खुली रहेगी 11 बजे से साम 6 बजे तक अधर दुकान खोली जाएंगी लेकि भीड ना लगाएं कोई भी दुकानदार और सभी दुकानदार अपनी अर्टिफीसियल जर्च कराकर प्रमाड पत्र रख ली ताकि हमारे चेक्किंग करने के दवरार प्रमाड पत्र दिखा सके सरकार की जोवदी के गाइड लाइन्स के मुताबित हमें कानूनी कारवाई करनी पड़ेगी सीधे सीजर की कारवाई आप अगर कोई वाइलेशन करते मिला तो जुर्माने का प्रावधान नहीं है हम सीधे सीज की कारवाई करें जो बड़े हैं वो नहीं खुलेंगे राने तो यार इतनी जावाद चली जाएगी स्वापिंग मास् या इससलिंगे जो हुड की दुकाने मतल मिध्धाई की दुकाने हैं वो सिर्फ और सिर्फ बैठाके नहीं खिलाएंगे कि सीप07 आपना देगे आदमी आए अपना ले के चला जाए, बैठा के किसी को नहीं खिलाना है, ठीक है, तहां करें जहें नहीं है, अगर आप COVID-19 गाइडलाइन्स को फालो नहीं करेंगे, तो आपके दुकान पे कारवाई कर सकता है, किसी भी समय, तो आपको इसलिए बुला के कहा जा रहा है, क्योंकि आपको ये लगे कि सर जो है, हमारे साथ जैगती कर रहा है प्रसाथ, ठीक है, एक चीज और सभी ग्राहक और सभी दुकानदार, सभी दुकानदार और उनका स्टाफ जो है, सभी दुकानदारों का, वो अपना COVID-19 कोविड-19 टेस्ट करा लें, क्योंकि अगली बार जब चेकिंग होगी, आज के एक आध हपते बाद, जब जिलास्तरी अधिकारियों का कोई दौरा लगेगा, तो आप से COVID-19 निगेटिव सर्टिपिकट मांगा जाएगा, सभी लोग अपनी RT-PCR जरूर करा लेंगे, जितन चेक करा लिजेगा, दूसरी बात, कल आपके यहाँ प्राइमरी विद्याले पे वैक्सिनेशन ड्राइव है, तो हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा ब्यापारी और उनके परिवार रहे चुकी, आप लोग रोज जनता से मिलते हैं, तो आपके संक्रमित होने का खत लेंगे, उतना ही बेहतर रहेगा, वैक्सिनेशन ड्राइव साथ के आसपास ही लग रही है, बिलरिया गंज वहां भी टीका लग रहा है, तो जितने 45 साल से उपर के दुकानदार हैं, वो ततकाल करा लें, और जो 45 साल के नीचे हैं, वो अपना जो है वो कर दें, रिजिस् तो हमारा आप लोगों से यह बेख्चा है,